Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ राजस्थानी मक्की के dhokle की recipe, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं। यह ठंड की बहुत ही स्पेशल recipe है। तो आइए बिना कोई देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। recipe स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon. अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो प्लीज़ आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट है, आप मेरी इस recipe को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। dhokle बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 1 किलो makki ka aata, जिसे कि मैंने छान लिया है, और 2 चम्मच papad khar, जिसे हम साजी का फूल भी बोलते हैं, इसे भी मैंने छान लिया है। 1 कटोरी Matar K Dane, 1 चम्मच जीरा और 1 चम्मच Ayvain, 2 चम्मच सफ़ेद तिल लिए हैं मैंने यहाँ पर सब। और उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिया है 1 कटोरी के लगभग बारीक कटा हुआ Fresh hara dhaniya, ये 8 से 10 लहसुन की कलियाँ और 8 से 10 ही हरी मिर्चें। मैंने इन दोनों को इस तरह से रफली चॉप कर लिया है। आप इसे मिक्सर में ना पीसे। अब हम एक बड़ी सी परात लेंगे। सबसे पहले हम उसके अंदर डालेंगे makki ka aata. अब हम इसके अंदर डालेंगे 1.5 चम्मच नमक। हम यहाँ पर सिर्फ 1.5 चम्मच नमक इसलिए डालेंगे क्योंकि हम इसमें papad khar डालेंगे जो कि ऑलरेडी खारा होता है, तेज होता है, इसलिए हमें नमक बहुत ही सावधानी से डालना होता है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे ये जीरा और Ayvain. इसको दोनों हाथ से क्रश करते हुए हमें डालना है, इससे कि इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, खुशबू बहुत अच्छी आती है इसकी। अब हम इसके अंदर डाल देंगे ये वाइट तिल। उसके बाद हम इसमें डालेंगे ये papad khar. हमें इसको भी आटे की छलनी से छान कर डालना है। यहाँ पर मैंने ली है ये आधी चम्मच kali mirch powder, आप यहाँ पर 1 चम्मच kali mirch powder भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर मैं डालूंगी लगभग 3 से 4 चम्मच के करीब tel Moyan के लिए। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें हाथ से ही इसे मिक्स करना है, चम्मच की हेल्प से नहीं। इस तरह से अच्छे से प्रेस करते हुए दोनों हाथों की हेल्प से हमें इसको एक जैसा मैश करना है, मिक्स करना है। ये देखिए मैंने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर डालने हैं ये मटर, बारीक कटा हुआ Fresh hara dhaniya, उसके अलावा मैं यहाँ पर डाल रही हूँ लहसुन हरी मिर्च जो कि हमने चॉप करके रखे हुए थे। बस इसे मिक्सर में नहीं पीसना है, बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, दरदरा मोटा मोटा ही पीसना है इनको, लहसुन हरी मिर्च को। आप हरी मिर्च के अलावा यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, या फिर हरी मिर्च की क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हैं अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं। अब हम इन्हें भी बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे दोनों हाथ की मदद से। ये देखिए मैंने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गूंथना स्टार्ट करेंगे। हमें सारा पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही हमें इसके अंदर पानी डालना है। और हमें इसका एक अच्छा सा टाइट डो रेडी करना है, बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए, एक नॉर्मल गेहूं का जो आटा लगाते हैं उससे टाइट होना चाहिए। ये देखिए इस तरह से अपने हथेलियों की मदद से अच्छे से प्रेस करते हुए थोड़ा टाइटली मक्की का आटा हमें गूंथना होता है। ये देखिए आप भी इसी तरह से गूंथें। ये लगभग मैंने इसे गूंथ लिया है। अब इसको इकट्ठा करके अच्छा सा एक डो रेडी करना है। ये देखिए मैंने एक डो रेडी कर लिया है। ना ही ये बहुत ज़्यादा टाइट है और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, गेहूं के आटे से थोड़ा टाइट डो होना चाहिए। और यहाँ पर मैंने एक इडली पॉट लिया है और इडली पॉट में लगभग मैंने 2 ग्लास पानी डाला है। जो इडली स्टैंड लगाते हैं लास्ट वाली, वहाँ तक हमें पानी भरना है इसमें। अब हम इडली स्टैंड के ये जो सांचे हैं हमें इन सबको ऑयल से ग्रीस करना है अच्छे से, इससे कि हमारे dhokla जो है वो नीचे चिपके ना। ये देखिए इस तरह से हमें सारी स्टैंड्स पर या सारे सांचों पर ऑयल लगा लेना है। हमें अच्छे से ऑयल लगाना है। ये देखिए मैंने सांचे को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अब हम अपने दोनों हाथों पर भी अच्छे से ऑयल लगाएंगे ताकि हमें लोई बनाने में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो। 1 किलो मक्की के आटे से लगभग 12 dhokla बनकर रेडी होंगे, या फिर यूँ कह सकते हैं कि लगभग 12 बॉल्स बनकर रेडी होंगे, जिसको कि मैंने इस तरह से हमें रफली 12 dhokla या फिर 12 बॉल्स बना लेनी है, एक एवरेज के लिए, एक अंदाज के लिए, क्योंकि एक बार में इडली पॉट में हम 12 dhokla बना सकते हैं और 1 किलो मक्की के आटे के लिए ये बिल्कुल परफेक्ट है। ये देखिए मैंने रफली 12 बॉल्स बना ली है। अब मैं इसे dhokla का शेप दे दूंगी अच्छे से दोनों हाथों से, दोनों हथेलियों के बीच में प्रेस करते हुए।
ये देखिए, हमें इस तरह से दोनों हथेलियों के बीच में प्रेस करते हुए एक बिल्कुल गोल बॉल रेडी करनी है। फिर उसे दोनों हथेलियों के बीच में प्रेस कर देना है, फ्लैट कर देना है। आप लोग ढोकले बनाते वक्त इस चीज़ का ध्यान रखें कि इसमें किसी तरह का कोई क्रैक ना हो। क्रैक होने से प्रॉब्लम कुछ नहीं है, बस ये है कि ये दिखने में सुंदर नहीं लगेंगे, इसलिए जहाँ तक हो सके इसमें क्रैक कम से कम आने की कोशिश करें। अगर थोड़ा बहुत क्रैक आ भी जाता है तो आप अपने फिंगर्स की मदद से आप अच्छे से सेट कर सकते हैं इसे। और अब मैं इसके बीचों बीच सेंटर में फिंगर की हेल्प से इस तरह से छेद कर रही हूँ, होल कर रही हूँ। हमें दोनों साइड फिंगर की हेल्प से इस ढोकले के अंदर होल कर देना है ताकि ये बहुत अच्छे से अंदर तक पक सके। ये देखिए, मैंने एक गोल बॉल बनाई थी, उसको इस तरह से हथेलियों के बीच में प्रेस करके फिर फिंगर की हेल्प से मैंने इसके अंदर आगे और पीछे दोनों साइड होल कर दिया है। अब ये बहुत अच्छे से पक पाएगा। अब मैं इस स्टैंड के अंदर इस ढोकले को रख दूंगी। अब हमें सारे ढोकले इसी तरह से रेडी करना है। ये देखिए, मैंने सारे ढोकले बना लिए हैं। अब मैं इडली पॉट के अंदर इन इडली स्टैंड्स को रख दूंगी। ये देखिए, मैंने सारे स्टैंड रख दी है पॉट के अंदर। ये देखिए, अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे गैस पर रख देंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे 40 से 45 मिनट के लिए पकने देंगे। आप चाहे तो 40 मिनट में भी इसे उतार सकते हैं, बंद कर सकते हैं। 40 मिनट में भी बनकर रेडी हो जाएंगे, पर मैं 45 मिनट पकाती हूँ इन्हें। ये देखिए, 45 मिनट हो चुके हैं। अब मैं आपको इसका ढक्कन हटाकर बताती हूँ। ये बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। जैसे जैसे ठंडे होते जाएंगे इनका कलर थोड़ा डार्क होता जाएगा और 5 मिनट बाद ही आप स्टैंड से इन्हें निकालें ताकि ये बहुत ही आसानी से निकल जाएं। आप देख सकते हैं ये नीचे से बिल्कुल भी नहीं चिपके हैं क्योंकि हमने स्टैंड को ऑयल से अच्छे से ग्रीस किया था। ये देखिए, हमारे ढोकले कितने सुंदर बनकर रेडी हुए हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। ये देखिए, मैंने सारे ढोकलों को निकाल लिया है, मतलब एक स्टैंड के ढोकलों को। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब हम ढोकलों को इस तरह से कट कर लेंगे। ये कितनी आसानी से कट रहे हैं आप देख पा रहे होंगे, क्योंकि ये बिल्कुल परफेक्ट पके हैं, बिल्कुल परफेक्ट बने हैं, क्योंकि हमने इसके अंदर Moyan भी डाला था। अब हम ऊपर से इसके अंदर डालेंगे तिल्ली का तेल। जी हाँ, ये ठंड में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है तिल्ली का तेल, पर ये कच्चा बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, लेकिन ढोकलों के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है।
बाकी रोटी के साथ इसे खाना थोड़ा सा मुश्किल है। ये देखिए, आप इसके अंदर बहुत सारा तिल्ली का तेल डालें और इसे गर्मा गर्म उड़द की दाल के साथ एंजॉय करें। आप देख सकते हैं हमारे dhokle बनकर बिल्कुल रेडी हैं, ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आपको बिल्कुल पास से दिखाती हूँ। ये देखिए कि ये कैसे लग रहे हैं। इसे देखकर ही आपके मुंह में पानी आ रहा होगा। जैसे आप इसे मुंह में खाएंगे ये आपके मुंह में बिल्कुल बिखर जाएंगे, घुल जाएंगे। आप मेरी इसी तरह की रेसिपीज़ मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर चेक कर सकते हैं। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.